Hey guys, welcome to our YouTube channel Civil Nation. इस वीडियो में हम देखेंगे कि AutoCAD सॉप्टर को हम फ्री में डाउनलोड और इंस्टॉल कैसे करें। इसलिए वीडियो शुरू से लेके इंटर्ग जरूर देखें ताकि आप कोई भी स्टेप मिस ना करो। सबसे पहले हमें Chrome ब्राउजर को ओपन कर लेना है और यहाँ पर सर्च करना है Autodex Student. सर्च करने के बाद यहाँ पर टॉप पर लिंक देखेगी Student and Education Software. तो हम इस लिंक पर क्लिक करेंगे, हमारे सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन होता है. सॉप्टर को डाउनलोड या इंस्टॉल करने के लिए हमें Student Account की जरूरत है. अगर आपका Student Account already create किया है, तो आप Sign In पर क्लिक करोगे. यहाँ पर हमें New Student Account create करना है, इसलिए हम Guest Start पर क्लिक करेंगे. यहाँ पर हमें Create Account पर क्लिक करना होगा. यहाँ पर हमें हमारी Country सिलेक करना होगा, Educational Role हम Student करेंगे, Institution Type हम University करेंगे, और Date of Birth फिल करके Next पर क्लिक कर देंगे. यहाँ पर हमें हमारा Name, Email ID और Password फिल करना होगा. फिल करने के बाद, IGR को सिलेक करके Create Account पर क्लिक करेंगे. यहाँ पर हमें हमारी Institute का Name सिलेक करना होगा, साथी Inrollment Date और Graduation Date मतलब Course Completion Date फिल करके Next बटन पर क्लिक करना है. इस स्टेप पर आपको ध्यान देना है, आप मैंसे Maximum लोगों की कमेंड आते हैं कि सर हमारे Institute का Name शोर नहीं हो रहा और हमारा Graduation 2014-15 मतलब 6-7 साल हो चुके है Graduation Complete करने को, तो हम क्या करें? सबसे पहले अगर आपका Institute Name शोर नहीं होता है, तो यहाँ पर एक Option आता है, Can't Find Your School. इस Option को आप जैसे Select करते हो, कुछ डिटेल फिल करके आप अपना School या College अट कर सकते हो. दूसरा तरीका है, आपके Institute के पास अगर कोई Institute है, या आपके City में दूसरा कोई Institute है, और जो Institute यहाँ पर शोर कर रहा होगा, उस Institute को आपको Select कर लेना है. यहाँ पर हमारा Account Create हो चुका है, अब हमें यहाँ पर Continue पर क्लिक करना होगा, यहाँ पर हमारी एक Step बाकी है, जो है Document Verification, तो हम एक बार फिर Guest Start पर क्लिक करेंगे, और डिटेल चेक करके Confirm कर देंगे. अगर आपके पास आपकी Institute email ID है, तो आप यहाँ Confirm करेंगे, नहीं तो Cancel करेंगे, बट यहाँ पर हमें Document Upload करना ही पड़ेगा, उसके लिए हम Upload Document पर क्लिक करेंगे. हमें यहाँ पर ऐसा Document Upload करना है, जिस पर हमारा Name, Institute Name और Enrollment Date मेंशन होगा, यहाँ पर हम College ID कार्ड अपलोड करके Submit पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर हम इसे Close करेंगे. अब हमारा Account पूरी तरह से बन चुका है, यहाँ Validity दिखेगी 2 February 2023. अब हम AutoCAD Software को Download या Install कर सकते हैं, जैसे हम Scroll Down करते हैं, तो दिखता है AutoCAD for Windows and Mac, हमें यहाँ पर AutoCAD for Windows लेना है, उसके लिए Get Product पर क्लिक करना होगा, हम यहाँ पर दूसरे वर्जिन भी ले सकते हैं, जैसे कि 2019, 2020, 2021 और Software को हम Install या Download भी कर सकते हैं, तो हम यहाँ पर Software को Download के बाद हमारा Software डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा, यहाँ पर Software डाउनलोड हो चुका है, अब हम इसे Open करते ही, Open करते ही Software एक्स्ट्राइक होनी लगेगा, हमें आएगरी को सिलेक करके, Next पर क्लिक करना है, स्टॉर को कहा पर Install करना है, उसे सिलेक करके, Next पर क्लिक कर देना है, इंस्टॉल पर क्लिक करते ही, AutoCAD स्टॉर इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाता है, अब हम स्टार्ट पर क्लिक करेंगे अब हम स्टार्ट पर क्लिक करेंगे जिस email id से हमने student account create किया है उस email id से हमको यहाँ sign in करना है हमारे account को protect करने के लिए get start पर क्लिक करना होगा उसके बाद dual mobile application को हमारे phone में install करके यह QR code scan करना है और next पटम पर क्लिक कर देना है यहाँ पर हम continue पर क्लिक करेंगे तो यहाँ AutoCAD software open हो चुका है software की validity एक साल के लिए रहेगी एक साल बाद हम validity को renew कर सकते है और जब तक हम student criteria में आते है तब तक हम AutoCAD को access कर सकते है होप आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को like करें और कोई पीड़ा उट हो तो comment में बताना अगर चैनल पर नहीं हो तो चैनल को subscribe जरू कर देना और साथी बेल आइकोन को भी दबा देना ताकि नए वीडियो की notification आप तक सबसे पहले पोज़ें तो मिलते हैं अगले वीडियो में टेक केर बाबाएं